हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का yaduvanshi vlog zero three zero four channel पर। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। और आज एक नाश्ते की नई, बिल्कुल नई रेसिपी शेयर कर रहे हैं। और ये बहुत अच्छी रेसिपी है, बिल्कुल न्यू रेसिपी है। आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। शायद ही आपने ये वाली रेसिपी कभी सुनी हो या खाई हो बना के। तो आज यही रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ। लुक देखिए रेसिपी का। तो ये देखने में जितनी यमी लग रही है ना, उससे ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बनती है ये खाने में, उतनी इससे ज़्यादा लगती है। तो आप लोग ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा, बहुत क्रिस्पी बनती है ये वाली रेसिपी। और अगर रख देंगे ठंडी भी हो जाएगी तो भी बहुत अच्छी लगती है, तो भी इसका क्रिस्पीपन ख़त्म नहीं होता है। तो देखिए पास से इसका लुक तो यमी लग रही है ना। तो चलिए बताते हैं क्या बनाया है और क्या-क्या डाल के बनाया है, किस चीज़ से बनाया है। पर उसके पहले अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपको थोड़ी सी भी रेसिपी पसंद आई है तो, और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए और आपसे वीडियो मिस ना हो। तो आ जाइए मेरी किचन में आपको बताते हैं कि ये क्या बनाया है और कैसे बनाया है। तो welcome to my kitchen yaduvanshi vlog zero three zero four में आप सभी का स्वागत है, मेरे जितने व्यूवर्स हैं, जितने सब्सक्राइबर हैं। तो मेरे पास है ये पत्ता गोभी, और पत्ता गोभी है तो इसको बहुत छोटा-छोटा सा चॉप करेंगे। आप चाहें तो चॉपर में भी इसको चॉप कर सकते हैं, नहीं तो चाकू से भी छोटा-छोटा सा चॉप हो जाता है। तो देखिए कट करें, बीच में थोड़ा सा वो हार्ड होता है ना डंडी वाला भाग, तो इसलिए वहाँ पे नहीं कट हो रहा है। आधी सब्जी बनाई थी और आधी रखी थी इसकी रेसिपी बनाने के लिए नाश्ते की। तो इस तरीके से देखिए इसको छोटा-छोटा सा चॉप करेंगे और बहुत आसानी से जल्दी से झटपट से चॉप हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और ये बहुत हेल्दी रेसिपी है और वैसे भी इसको सब कच्चा भी खाते हैं सैलेड में। और इस तरीके से देखिए हमने चॉप कर ली है और इसमें काटेंगे तीखे के लिए हरी मिर्च कट करेंगे। तो आपको चाहिए तो आप इसमें लाल मिर्च का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप लाल मिर्च खाते हैं तो, नहीं तो हरी मिर्च। तो इस तरीके से तीखा आप अपने हिसाब से रखें, आपको जितना तीखा पसंद है। हमने दो से तीन मिर्च डाली है। अब इसको एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे हरी मिर्च को और पत्ता गोभी को, क्योंकि अब हमने इसमें बहुत सी चीज़ें डाल के इसको मिक्स करना है। इसमें बहुत सी चीज़ें जाएंगी अब, तो प्लीज़ वीडियो पर बने रहें और वीडियो को स्किप ना करें। और अब देखिए एक कच्चा आलू लिया मीडियम साइज़ का, और इसी को धो के छील के धो लिया था और इसी में ही कद्दूकस कर देंगे। और थोड़ी देर के लिए अगर छोड़ना रहता है तो फिर इसको धोते हैं कद्दूकस करने के बाद, लेकिन तुरंत मिलाना था तो इसलिए नहीं धोया।
और अब इसमें आधी कटोरी मतलब एक जितनी कहे ना, इतना ही हमने चावल भिगोया था तीन चार घंटों के लिए, उसको पीस लिया। बहुत ड्राई पीसा है, बहुत कम पानी डाल के। तो आधी कटोरी वही चावल है, उसको डाल दिया है इसमें। और अब इसमें बाइंडिंग के लिए डालेंगे बेसन। तो बेसन बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा, थोड़ा ही जाएगा, बाकी तो क्रिस्पीपन चावल के आटे से हो जाएगा। तो चार चम्मच हमने इसमें भर के बेसन डाला है। और अब इसमें यूज़ करेंगे कसूरी मेथी। तो इसमें कसूरी मेथी का बहुत अमेजिंग टेस्ट आता है। तो दो चम्मच भर के कसूरी मेथी डाली है और आधा नींबू खट्टे के लिए। तो नींबू ज़रूर डालें, इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। और अब इसमें जाएँगे कुछ ड्राई मसाले। तो ड्राई मसाले में डाला है इसमें सांभर मसाला और चाट मसाला और इसमें अब जाएगी ये हल्दी। तो हल्दी कलर और टेस्ट के लिए और थोड़ा सा आधा चम्मच गरम मसाला। तो ये इतना मसाला हमने इसमें डाला है। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आपको जितना भी नमक चाहिए। और इसमें मसाले का बहुत अच्छा टेस्ट आता है क्योंकि इसमें कुछ अलग अलग मसाले हैं ना तो उनसे बहुत अच्छा टेस्ट आता है सांभर मसाला और चाट मसाले से बहुत अच्छा। तो नींबू डाला है, ऊपर से चाट मसाला भी डाला तो बहुत अच्छा टेस्ट जाएगा। और अब इसको देखिए हाथ से इस तरीके से मिक्स करेंगे तो सूखा है इसमें तो इस तरीके से पानी का हल्का हल्का सा छिड़काव करते हुए इसको मिक्स करके डो के फॉर्म में लाएँगे। तो चावल का आटा बिल्कुल ड्राई पीसा है ना तो इसलिए थोड़ा अगर पानी डाल के पीसोगे तो इस तरीके से नहीं होगा, लेकिन फिर उसमें क्रिस्पीपन इतना नहीं आएगा। तो बिल्कुल ड्राई पीस है और थोड़ा थोड़ा सा ऐसे पानी डाल डाल के इसको मिक्स करते जाएँ तो एक डो का फॉर्म आ जाएगा और हमारा गीला भी नहीं होगा। तो अब जितना बड़ा आपको शेप देना है नाश्ते का तो उतना आप पार्ट ले लें इसमें से। तो आपको जैसा भी शेप देना है आपकी इच्छा के अनुसार, आपको जैसा भी पसंद है वैसा आप शेप दें इसको। तो इस तरीके से हमने ऐसा शेप दिया है और गोल गोल शेप बहुत देते हैं कबाब का शेप और उस तरीके का, तो थोड़ा सा अलग। और वैसे भी झटपट बनाना रहता है, सुबह या शाम के टाइम के नाश्ते का ही होता है, उस टाइम पे बनाना होता है, तो इसलिए थोड़ा जल्दी जल्दी बनाना रहता है। ज़्यादा टाइम हो तो आराम से कोई भी अच्छा सा शेप दें तो उसमें टाइम लगता है। तो ये झटपट वाले में मेरा यही रहते हैं, दो तीन शेप वही देते हैं हर नाश्ते में। लेकिन शेप का क्या करना है, टेस्ट बिल्कुल अलग जाता है हर नाश्ते का। तो इस तरीके से देखिए, इस तरीके से सारा हम ऐसे बना लेंगे और सबसे अच्छा लुक और टेस्ट ही होता है। बस लुक जितना अच्छा है उससे ज़बरदस्त अगर टेस्ट हो किसी भी खाने का या नाश्ते का तो फिर मज़ा ही आ जाता है। तो इस तरीके से देखिए बना लेंगे सारे और थोड़े बना लिए तो थोड़े फ्राई करते जाएँगे तो उसके बीच में खाली रहेंगे तो वो भी बनाते जाएँगे।
तो इस तरीके से इतना बन गया है और अब चढ़ा दी एक साइड में कढ़ाई, नॉर्मल एल्युमिनियम की कढ़ाई है मेरी, आप चाहे नॉन स्टिक में या लोहे में किसी चीज़ में आप फ्राई कर सकते हैं, नहीं चपकेगा। और अपना कुकिंग ऑयल इसमें डाल दिया है, दो चम्मच से तीन चम्मच बस कुकिंग ऑयल डाला है। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल और राई का तेल या कुछ भी यूज़ कर रहे हैं हम इसमें, ऑलिव ऑयल। तो जब अच्छा खासा गर्म हो जाएगा तो फ्लेम को लो करके, जब गर्म हो जाएगा फिर फ्लेम लो कर देंगे। उसके बाद इसमें जितने भी एक बार में आएँगे ना उतने हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा दूरी में डालेंगे ताकि आपस में चपके ना। जब थोड़े से पक जाएँगे, हार्ड हो जाएँगे तो फिर चपकने का डर नहीं रहेगा। तो इस तरीके से इसमें जितने भी एक बार में आएँगे उतने बिछा देंगे इसमें और गैस की फ्लेम लो टू मीडियम कर देंगे। और इस तरीके से अलट पलट करते रहेंगे हर एक एक दो दो मिनट पे ताकि हर तरफ से कलर बहुत अच्छा आए। और देखिए चिपका बिल्कुल नहीं है, कितने अच्छे से बिल्कुल छूट गए और क्रिस्प तो बहुत हुए थे। तो इस तरीके से देखिए अलट पलट करके हर तरफ से सिकेंगे इसको ताकि ये अच्छे से सिक जाए। और पत्ता गोभी है तो बहुत ज़्यादा इसमें सेकने का भी प्रॉब्लम नहीं है कि हाँ बहुत टाइम लगेगा सेकने में, झटपट से हो जाएगा। बाकी इसमें ऐसा कुछ कच्चा नहीं, आलू भी कद्दूकस करके डाला है तो उसको भी सेकने में बहुत टाइम नहीं जाएगा। मुश्किल से एक शिफ्ट हमारी चार से पाँच मिनट में सिक गई थी। और ये शैलो फ्राई किया है, आप चाहे तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से जब ये चिमटे से, चिमटा ही बोलते हैं आप लोग क्या बोलते हैं पता नहीं, तो इस तरीके से चिमटे से आसानी से पलट जा रहे हैं क्योंकि तो बिल्कुल रोल टाइप के हैं ना, तो घूम जाते हैं पलटने में। तो इस तरीके से हर साइड से इसको अच्छा सा कलर, एक गोल्डन सा जो आता है ना, क्रिस्पी सा गोल्डन सा कलर जो फ्राई करते हैं हम, बस वैसे ही कलर इसमें हमें चाहिए। तो बस हो गए, तो जितने होते जा रहे हैं उनको इस तरीके से एक प्लेट में निकालते जा रहे हैं। और अभी इसमें फिर से हमें और भी डालने हैं। तो तेल देखिए हमारा तीन चम्मच जो डाला था उसमें देखिए बिल्कुल भी नहीं सोख किया। और ये बिल्कुल ड्राई नाश्ता बनता है, इसमें तेल आपको ऑयली लगेगा ही नहीं। तो अभी पास से लुक देखिए फ्राई हो गए हैं ना। और अब इसमें जो जितने हमारे बचे हुए थे ना दूसरी शिफ्ट के, वो सारे अब इसमें बिछा देंगे। और इस तरीके से इतनी पत्ता गोभी में आपने देखे था कितनी कट की थी, एक उतनी पत्ता गोभी और एक आलू में इस तरीके से हमारा इतना सारा नाश्ता बनके तैयार हुआ। बहुत ज़्यादा पत्ता गोभी नहीं लगा इसमें और चावल के आटे से बहुत क्रिस्पी हुआ था। तो इस तरीके से चावल का आटा जो आटा आता है उसका और जो भिगो के चावल पीस के बनाते हैं उसका बहुत अलग अंतर होता है, बहुत ज़्यादा अंतर होता है। तो नहीं होगा तो आप ट्राई करके देखिएगा, दोनों में बहुत फ़र्क हो जाता है आटा में और पीस के चावल डालने में। तो देखिए इस तरीके से एक शिफ्ट भी हो गई, दूसरे में इस तरीके से डाला है। अब इसको टर्न कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा बीच बीच में रुक रुक के।
ताकि ये अच्छे से हर तरफ़ से सिक जाए। और ये भी चार से पाँच मिनट लगेगा तो ये भी हमारा सिक गया है। और हमारा इस तरीके से नाश्ता बनके तैयार हो गया है। और गैस की फ्लेम वही लो टू मीडियम रखेंगे और आपको रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस तरीके से हमारा पूरा सिक गया और प्रेजेंट की है लाल चटनी के साथ, तिल वाली, मीठी वाली, आप चाहें तो जैम के साथ या फिर हरी चटनी के साथ या चाय के साथ, जिससे भी आपका मन हो एंजॉय करें। हर चीज़ के साथ ये बहुत यम्मी लगेगा और क्रिस्पी बहुत हुआ था, बिल्कुल कुरकुरा सा हुआ था ये नाश्ता। अगर बच जाए तो भी टेंशन नहीं है, वो कुरकुरापन उसका ख़त्म नहीं होता, हल्का सा सेक लेंगे तो फिर से ताज़ा हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात है इसमें देखिए हमने शैलो फ्राई किया, लेकिन बिल्कुल हाथ में तेल नहीं लग रहा था, बिल्कुल जैसे ड्राई रोस्ट होता है ना वैसे ही था। तो ज़रूर बताइएगा आपको ये वाली रेसिपी कैसी लगी। और चलते चलते एक बार फिर से अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें। तो ये देखिए पास से आपको इसका लुक दिखाते हैं। तो देखिए पास से कैसा लग रहा है, देख के ही ना मुंह में पानी आ रहा होगा, खाने का मन कर रहा होगा। तो फटाफट से अपने किचन में जाइए और अगर आपके घर में पत्ता गोभी है तो तुरंत ये रेसिपी आप बनाइए, ट्राई कीजिए। I hope आप लोगों को ज़रूर पसंद आई है ये मेरी रेसिपी, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपके घर में सभी को पसंद आएगी। तो चलिए फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक thank you for watching.